टाइप थ्री का उनतालीसवां प्रश्न देखना, ऐसी कौन, ऐसी संख्या कौन सी है जिसे तेरह से गुणा करने पर इसमें 180 की वृद्धि हो जाती है। देखना इस टाइप के सवाल को हम कैसे बनाएँगे। देखो ऐसी संख्या बोला है तो उसको सबसे पहले क्या मान लेना, एक्स। तो देखना ध्यान से, इसमें हमने क्या मान लिया, एक्स संख्या को। उसके बाद क्या बोला, तेरह से गुणा करने पर, तो संख्या किससे गुणा कर दिए, तेरह से, तो तेरह एक्स हो गया बराबर इसमें, तो इसमें मतलब किसमें, एक्स में एक सौ अस्सी की वृद्धि हो जाती है, तो वृद्धि मतलब होता है प्लस, तो एक्स प्लस एक सौ अस्सी। तो यहाँ से इसको क्या करना है, ये प्लस उल्टा पक्षांतर किए तो माइनस हो गया, तो तेरह एक्स माइनस एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तेरह में से एक गया बारह एक्स बराबर एक सौ अस्सी, एक्स का मान निकालेंगे तो ये बारह कहाँ चला जाएगा, नीचे, और बारह से एक सौ अस्सी को भाग देंगे कितना आएगा, पंद्रह। क्लियर है। इसमें देखना क्वेश्चन नंबर बयालीस, किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग अपने पाँच गुने से चौदह अधिक है, वह पूर्णांक क्या है। देखो ऑप्शन दिया है दो, चार, सात, कोई नहीं। अब इसको समझते देखो क्या बोला है, धनात्मक पूर्णांक, तो कोई भी हम धनात्मक पूर्णांक क्या मान लेते हैं, पहले एक्स, हम धनात्मक पूर्णांक मान लेते हैं एक्स, फिर क्या बोला है उसका वर्ग, तो एक्स का वर्ग अपने पाँच गुने से, तो अपने मतलब जो मानते हैं उसको लिखना है। सबसे पहले क्या मानते हैं, धनात्मक पूर्णांक एक्स, तो एक्स हो गया पाँच गुना मतलब गुणा, किसका गुणा, पाँच का, चौदह अधिक है तो क्या करना है, प्लस चौदह। समझ में आए। किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग मतलब एक्स माने थे तो एक्स का वर्ग अपने पाँच गुना, तो एक्स माने थे उसमें पाँच गुणा और चौदह अधिक है तो प्लस चौदह। देखो उसको दो तरीके से बना सकते हैं, पहला मध्य पद तोड़कर। अब इसमें क्या किया देखो, ये पाँच को पक्षांतर किए तो प्लस उल्टा माइनस हो गया, ये प्लस चौदह का क्या हो गया, माइनस चौदह बराबर जीरो। अब इसको बीच को तोड़ना है, ऐसा दो संख्या लेना है जिसको गुणा करने में माइनस चौदह आए और घटाने में क्या आए, माइनस पाँच। तो क्या किया देखो, सात दूनी चौदह और सात में से दो गया माइनस पाँच। इसको क्या करना, जोड़ा बनाना, एक्स स्क्वायर और माइनस सात एक्स में एक्स कॉमन निकलेगा तो यहाँ एक्स बचेगा और यहाँ क्या बचेगा, माइनस सात। प्लस वैसे इन दोनों में देखो चौदह को हम सात गुणा दो लिख सकते हैं तो ये दो हो गया और एक्स माइनस सात हो गया। तो इस प्रकार ये एक्स माइनस सात और एक्स प्लस दो बराबर जीरो। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एक्स माइनस सात बराबर जीरो, एक्स प्लस दो बराबर जीरो। तो ये माइनस उल्टा प्लस हो जाएगा और प्लस उल्टा माइनस, तो माइनस वाले को उत्तर में नहीं लेते, उत्तर कौन होगा इसका, सात। देखो ऑप्शन में दिया है ये सौ वाला क्या है इसका उत्तर है।
देखो दूसरा तरीके से बनाना है तो ऑप्शन देख के आप बना सकते हैं। जैसे यहाँ से लेंगे, ये क्या आया था, एक्स स्क्वायर बराबर फाइव एक्स प्लस चौदह आया था। तो अब ऑप्शन देख देख के अब क्या करना है, जो एक्स है ना, एक्स की जगह ऑप्शन को रख रख के देखना है। जैसे एक बार दो, एक बार चार, एक बार सात। मान लो पहले हमने क्या रखा, दो, तो दो का स्क्वायर हो गया, फिर पाँच, एक्स की जगह दो रखना प्लस चौदह, तो ये दो दूनी चार हो गया, पाँच दूनी दस और चौदह और दस चौबीस। अब दोनों बराबर है क्या? अगर दोनों बराबर नहीं है तो दो इसका उत्तर नहीं होगा। फिर दूसरा ऑप्शन में क्या दिया है, चार। अब चार को रखना, दूसरा ऑप्शन में क्या रखना, दूसरा ऑप्शन चार, चार नहीं रखे इसमें, चार रख के देख लेना। अभी देखो तीसरा ऑप्शन में क्या दिया है, सात। अब सात को रखोगे इसी में तो एक से सात रखोगे, सात का स्क्वायर होगा पाँच, कोष्टक में सात प्लस चौदह, तो देखो सात सत्ते उनचास, पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस और चौदह कितना हो गया, उनचास। तो दोनों साइड बराबर हो गया, तो जिसमें बराबर हो गया वही उसका उत्तर होगा। तो ये सात क्या है इसका राइट आंसर।